इस तरह के जो अपराद हो रहे हैं उसमें जो जोद्पूर की घटना है, वहां भी अपरादियों को छोड़ा नहीं जाएगा, कहीं पे भी इस तरह की जो घटनाएं होती है, वो सरकार के लिए चुनोती है और सरकार चुनोती जो रूपनों उसको स्विकार करती है, हमारी अपने उपलगदियों पर बात नहीं करती, अपने काम पर बात नहीं करती, कौंग देस हमेशा अपने काम गिनाती है, हमने क्या किया, क्रमचारी के लिए, व्यापारी के लिए, मजदूर के लिए, किसान के लिए, विध्यारती के लिए, जो हमने किया, वो ही बीजेपी, ह सबसे चुनाव आए नजदी तब से बीजेपी भुखलाई हुए डरती है महंगा ही राज सीवरों में इतनी भीड हो गई करोड़ों लोग जुड़ गए क्यों करोड़ों लोग जब राजस्तान की सरकार के साथ खड़े हो गए मुख्यमंत्री के कारेकरम सफल हो गए तो उस हम भी स्टूडेंट लीडर हैं लेकिन मैं स्टूडेंट लीडर से कहूंगा कि सिर्फ लाठी खाने से नितागरी नहीं चल दो हम भी राजस्ताथ जैपूर में जंता कर्शी लगाए साथ साथ बार राजस्तान बंद किये लेकिन हम पुलिस और चात्रों में टक्राव ठीक चाहिए नहीं है पुलिस लेना देना नहीं और फिर आप इस तरह का एक्ष Sabb को लेना देना नहीं है और फिर आप इस तरह का एक्षन लेते हो मेरा मानना है चाहे विजारती परीशद हो चाहिए नश्याइई हो अमारा पुलिस से बेवजे तक्राव नहीं होना चाहिए तक्राव चलना चाहिए आप बुद्दे उठाओ भीडिकटी करो प्रदर्सन करो लेकिन छात राजनीती में बेवजे मुकद में नहीं लगवाने चाहिए यह मुकद म उसमें साफ दिकरा है कि अकेली पुलिस जिम्यदार नहीं है जिस तरह कि हम हरकत करते हैं वो ठीक नहीं है कानून हाथ में लेना किसी के लिए भी गलत है